जय माता दी हमारे सभी भाई बहनों को। मैं रूबी आपके अपने यूट्यूब चैनल gaon ki Mansi में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और माता रानी से दुआ करती हूँ आप लोग हमेशा ऐसे ही स्वस्थ रहें। और देखिए दोस्तों, ये वीडियो सुबह दोपहर बोल सकते हैं, दोपहर के बारह एक बजे का टाइम हो रहा होगा और आज है दिन है संडे और तारीख है उन्नीस। तो आ, हम भाई के यहाँ से मैं आप लोगों को बताई थी कि भाई की शादी है, हमारे चाचा की लड़की की शादी है, तो शादी में हमें जाना है, तो उसके लिए बहुत सारी तैयारियां करनी है, यानी कि कपड़े वगैरह और अपने लिए कुछ लेना है। तो वो तो हम शायद परसों या कल तक में जाएं, क्योंकि बस दो तीन दिन ही बचा है। कल बीस तारीख है और फिर बीस तारीख के शायद बाईस तारीख को हम चले जाएं आ, मम्मी के घर। तो जाएंगे तो आप सबको वीडियो दिखाएंगे। पर आ, यहाँ पे हम गेहूं हवा में उड़ा रहे हैं। ये काम हमें बहुत पहले कर लेना चाहिए था दोस्तों, लेकिन नहीं कर पा रहे थे और करीब एक महीने से ये गेहूं हमारे घर में रखा हुआ है। और ये गेहूं हमारे घर का नहीं है, कंट्रोल से जो गेहूं मिलता है ना आ, कोटे से, तो वही गेहूं है। और इतना गंदा है, इतना गंदा है, इतने कंकड़ है कि मतलब बिनने के बारे में तो मैं सोच ही नहीं सकती हूँ। और ये मैं मतलब दो दिन लगातार, तीन दिन लगातार करूँ तो भी नहीं कर सकती हूँ, ये हाल है ऐसा। और मतलब मेरे बस की बात है ही नहीं है। अभी मैं आप सबको पास से दिखाऊंगी कि गेहूं में कितने कंकड़ है, इतना गंदा है कि आ, मतलब पूछिए मत। और मिट्टी इतनी ज़्यादा भरी थी इसमें कि बकरियां भी नहीं खा रही थी। तो इसको हम नहीं खाएंगे दोस्तों, और क्योंकि हमारे बस की बात, बस के बाहर की बात है, ना इसको हम बिन सकते हैं और ना ही इसको हम फटक सकते हैं, धोने के बाद भी नहीं जाएगा। अभी दिखाते हैं आप सभी को पास से। तो ये हमारी बकरियां खाएंगी, छोटे छोटे जो बच्चे हैं बकरियों के, और एक जो हमारा बकरा है बड़ा सा, उन सब के लिए है। हम इसकी धूल मिट्टी उड़ा रहे हैं ताकि कुछ तो ठीक हो जाए, क्योंकि जानवर भी इसको नहीं छू रहे हैं। ऐसा गेहूं मिला हुआ है इस बार हमें, और पता नहीं कैसे उन्होंने दे दिया है। और माई के पापा ने देखा भी नहीं था, पास से देख लीजिए। ये तो आप लोगों को कैमरे में इस इस तरह दिख रहा है, मतलब मैं इसको चाह कर भी नहीं कर सकती हूँ, नहीं बिन सकती हूँ। तो फिर इन्होंने कहा चलो ठीक है, इसको जो भी है इसको हवा में उड़ा दो और फिर हम बकरियों को दे देंगे। जब हम इन बकरियों को देते थे ना, वो लोग छूती ही नहीं थी। तो हवा में अब हमने इसका सारा धूल मिट्टी उड़ा उड़ा दिया है, बहुत ज़्यादा था। अभी भी हम कोशिश कर रहे हैं। हवा आज बहुत अच्छी चल रही थी और दो दिन से लगातार बहुत ज़्यादा हवा हमारे यहाँ चली थी, जिसकी वजह से ठंड भी बढ़ गई थी। तो ये काम तो हमारा चलिए आज हो गया है। कितने दिन से सोचा था, लेकिन कोई ना कोई काम गृहस्थी में निकल ही आती है। घर गृहस्थी वाली जो हाउस वाइफ लेडीज़ है जिनके बच्चे छोटे छोटे हैं और मतलब इतना ज़्यादा इतने ज़्यादा ताम झाम, इतने सारे काम घर पे होते हैं, उन सबको पता है कि कोई काम सोच के रख लेते हैं तो उसको करते करते दो तीन दिन बीत ही जाता है। तो जो पीछे का रह गया था इस तरह से उसे भी हम आ, हटा लेंगे और इसका भी धूल मिट्टी उड़ा देंगे। तो अब तो हो गया है चटाई पे। और सामने यहाँ सड़क पे ना हम इसलिए ओसा रहे थे क्योंकि सामने से बहुत अच्छी हवा आती है। कुछ भी उड़ाना होता है ना तो ये सड़क पे उड़ाते हैं, ये बहुत अच्छा काम करता है यहाँ पे। और हवा भी बहुत एकदम डायरेक्ट हवा आती है, सीधे आती है हवा, तो किधर को भी हवा रहे लेकिन लगती है। एक हमारे भैया हैं जिनका नाम है राजेश मिश्रा। तो भैया जी आपको पहले thank you so much हमारा वीडियो देखने के लिए, और बहुत दिनों से आप हमारी वीडियो देखते हैं, तो बस ऐसे ही अपना प्यार और सपोर्ट बनाए रखिएगा। आपने कहा था मिट्टी का एक बर्तन जो होता है गांव में, जो बहुत ज़्यादा लोगों के घरों में होता है, जिसमें दूध गर्म किया जाता है और उस दूध का मट्ठा बनाते हैं, जिसे छाछ भी बोलते हैं और उसे मट्ठा बोलते हैं, दही नहीं बोलते हमारे गांव की भाषा में। और बहुत ज़्यादा लाल हो जाता है वो, तो उसको बना के आप दिखाओ जिसमें दूध गर्म करते हैं मिट्टी का। तो जी बिल्कुल दिखाएंगे, लेकिन अभी नहीं दिखा पाएंगे, करीब हमें पंद्रह से बीस दिन लग जाएंगे आपको बना के दिखाने में, क्योंकि अभी तो हमारे पास जगह नहीं है बना के रखने के लिए। दूसरी बात, हम मम्मी के यहाँ जाने वाले हैं, भाई की शादी है, आपको हमने बताया ही कि भाई की शादी है, लेकिन मैं एक दिन आपको बना के ज़रूर दिखाऊंगी। ये बात मैं ये प्रॉमिस करती हूँ आपसे कि ज़रूर आपको एक दिन बना के मैं दिखाऊंगी। और यहाँ पे देखिए आज सुबह का टाइम हो गया है, दोपहर के बाद हमने व्लॉग शूट ही नहीं किया था, तो सुबह का टाइम हो गया है। और यहाँ पे हम सबसे पहले हमारी रसोई की सफाई कर रहे हैं। और यहाँ पे भी आ, कई दिनों से हमने कोई मतलब रेसिपी नहीं रिकॉर्ड की है। आप जो आप लोगों ने कल की वीडियो में देखा है वो दो दिन पहले हमने उस वीडियो को रिकॉर्ड करके रखा था। तो आप सभी को पता है कि यहाँ पे हमारी बकरियाँ रहती हैं, तो जिसकी वजह से बहुत गंदा हो जाता है। तो अब हमने बकरियों के लिए एक अलग जगह बना दी है, तो इस बात की हमें बहुत खुशी है कि हमने एक जगह अलग से बना दी। अब हमें रोज़ रोज़ का जो झंडा झंझट है ना, इससे मुक्ति मिल जाएगी। इस तरह से रगड़ रगड़ के और इतनी ज़्यादा मेहनत कर करके रसोई को नहीं साफ़ करनी पड़ेगी। तो यहाँ पे अब हमारी बकरियाँ नहीं बांधी जाएंगी, आज के बाद ये मतलब काम ख़त्म। तो यहाँ पे अच्छी तरह से सफाई करने के बाद, वैसे तो मुझे बहुत टाइम लग गया था, घंटों लग गए थे रगड़ रगड़ के साफ़ करने में। फाइनली अब साफ़ हो गया है। और अब चूल्हे की पुताई भी कर लेते हैं। और छत का जितना पानी था वो भी हमने वाइपर से मार दिया है, पाइप के ज़रिए बाहर निकल गया है। तो चूल्हे की पुताई करेंगे। और मेरे भाई बहनों ने बोला है आपकी चूल्हे की जो दीवार है मिट्टी की, माफ़ कीजिएगा, जो ईंट की दीवार है दिख रही है ना सामने, इसमें मिट्टी लगा के अच्छी से चिकनी कर दीजिए। तो बिल्कुल करेंगे, लेकिन बताया ना हमने आप सभी को कि अभी तो मम्मी के यहाँ जाने वाले हैं, शायद वहाँ तिलक से लेकर बारात तक हम रुक जाएं, तो इसीलिए तो अभी सब कुछ मुश्किल है। और मिट्टी भी घर में नहीं है, तो हम टाली से मिट्टी मंगवाएंगे फिर उसके बाद लगाएंगे। और अभी यहाँ पे घूम रहा है वो, देखिए टहल रहा है टोपी और जूता मोजा पहन करके, क्योंकि सुबह का टाइम है तो ठंड है, हवा चलने की वजह से ठंड बढ़ गई है। और अब हम करेंगे बरस, और जितने भी कूड़े करकट हमने इकट्ठे किए थे छत पे उसको हम ले जाके फेंक दिए हैं बाहर और ब्रश करेंगे। और जो भाई बहन हमारे चैनल पे नए हैं वो सभी प्लीज़ आप सभी बताइए कि हमारा वीडियो कैसा लग रहा है। कमेंट करना तो आप सभी भूल ही जाते हैं, तो कमेंट कर दिया करो आप लोग और बता दिया करो आप लोग वीडियो कैसा लगा। अगर एक प्यारा सा कमेंट कर देंगे तो हमारा हौसला बढ़ जाएगा, आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बनाएंगे हम। ब्रश करने के साथ ही साथ तुरंत हमने नहा लिया था और चाय पिया, फिर चाय पी करके सीधा आ गए हमारी रसोई में। रसोई भी हमारी अच्छी तरह से सूख गई है, वाइपर से हमने पानी मार दिया था तो बहुत अच्छे से सूख चुकी थी। और ये है बथुआ और सरसों और चने का साग हम खेत से लेके आए हैं। कल की वीडियो में आप लोगों को हमने दिखाया था, तो कल ही हम इसको लेके मतलब आ गए थे घर, क्योंकि सुबह फिर इतनी जल्दी खेत जाओ, क्योंकि ओस होते हैं ना सुबह खेतों में, इसलिए खेतों में घुसने की मतलब हिम्मत नहीं पड़ती है। तो कल ही हम लेके आए थे और रात भर इसको हमने ओस में रख दिया था। तो अच्छी तरह से बथुआ और सरसों को धो लिया है, काट लेंगे। और एक जन और है जिन्होंने कहा था मठे का आलू बना के दिखाइए, तो बिल्कुल दिखाएंगे आपको मठे का आलू। हमारा भी बहुत बहुत मन था मठे का आलू बनाने का, आपने तो हमारी दिल की बात मतलब मुंह पे ला दी है। तो मठे का आलू खाने का हमारा भी बहुत मन कर रहा है, ज़रूर बनाएंगे और आपको इसकी रेसिपी भी दिखाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे काट लेते हैं इन साग को। और इधर हमने कढ़ाई में तीनों मतलब मिक्स वाला साग बना रहे हैं, सरसों, बथुआ और चने का। तो अब ये लास्ट है, इसके बाद कभी खाने को मिलेगा नहीं। वैसे तो सब पेड़ों में फूल आना शुरू हो गए हैं, पर हमारे चाची के खेतों के हैं, अपने खेतों के हैं, इसलिए हमने तोड़ लिया, वरना दूसरों के खेतों में होते तो वो लोग नहीं तोड़ने देते। जब फूल पे आ जाता है तो नहीं तोड़ा जाता है, क्योंकि फल नहीं लगता है। और शिवरात्रि पे, शिवरात्रि तो हो चुकी है, लेकिन ये बहुत पीछे बोया गया था, नहीं तो शिवरात्रि पे बड़े बड़े फल लग जाते हैं। तो इधर देखिए हमने उबाल लिया है तीनों को, पानी डाल दिया था थोड़ा सा। अब हम इसमें तड़का लगाएंगे।
और अभी हमारा आ गया है तो बस हमारे अगल बगल आसपास बैठ के देख रहा है। तो कढ़ाई को हमने अच्छे से धो लिया है और बस वही तड़का लगा रही है। देखिए लहसुन है और ये लाल वाला मिर्च है, छः सात लाल मिर्च हमने लिए है क्योंकि साग के साथ खाने में बड़ा मस्त लगता है। राई हमने इसमें थोड़ा सा डाल दिया है, थोड़ी सी हींग डाल दी है। उसके बाद जो साग हमने उबाल करके रखे थे अच्छे से वो भी हम इसमें डाल देंगे। और जिस समय हमने साग उबाला था ना, हरा मिर्च और कुछ लहसुन की कलियां हमने उस टाइम भी डाल दिया क्योंकि उसको खुश उसकी खुशबू ना साग में अच्छी तरह अच्छी तरह से उतर जाती है। और ये है गेहूं का आटा, इसका घोल बना के हमने इसमें डाल दिया है। घोल को डालते टाइम दोस्तों प्रॉपर चलाना है, नहीं तो गुलठियाँ पड़ जाएंगी, फिर साग अच्छा नहीं लगेगा। तो अब हम इसे कम से कम पंद्रह बीस मिनट तो पका ही लेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे बनाने लगे हैं बाजरे की रोटी। तो चने सरसों का साग, मतलब चने का मिक्स साग और बाजरे की रोटी आज हमारे यहाँ बन रही है हाथ वाली। और बाजरे की रोटी बनाते टाइम थोड़ा थोड़ा आटा साना जाता है तुरंत ही, क्योंकि पहले से सान के रखो, आटे को लगा के रखो तो आटा रोटी जो है इसकी टेस्टी नहीं बनती है, कुरकुरी नहीं बनती है, इसका टेस्ट ही अलग है। इस तरह से आप एक बार बनाइएगा। तो बाजरे की रोटी भी हमारी बन के फटाफट से तैयार हो गई। रात के साढ़े छः बज चुके हैं दोस्तों शाम के। तो यहाँ पे देखिए हमने टावल डाल रखी है क्योंकि हल्की हल्की सी ठंड लग रही है और कपड़े हमने चेंज कर लिए थे, पानी हम भर रहे थे तो कपड़े पूरे भीग गई थी साड़ियाँ, तो हमने चेंज कर लिए। और वीडियो कैसा लगा बताइएगा। मिलेंगे आप सभी को अपने कल के नए वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही, इजाज़त दीजिए।